भारत के पास आध्यात्मिक विरासत है और हमारी बड़ी ही समृद्ध संस्कृति है, समृद्ध परंपराएँ, अद्भुत सभ्यता हमारी अपनी रही है। और इसमें हमारे जीवन को दिशा देने के लिए हमारा जो आध्यात्मिक वांग्मय है उसका बहुत बड़ा योगदान है। इस आध्यात्मिक वांग्मय में हम लोग वेद, वेदांग, उपनिषद, दर्शन शास्त्र, गीता, रामायण, सूत्र ग्रंथ, नीति ग्रंथ, स्मृति ग्रंथ और अनेक संतों की वाणी और उसके साथ में हमारे समस्त पुराण, उपपुराण और जिस ग्रंथ के माध्यम से ज्यादा भारत प्रभावित रहा है वे दो ग्रंथ रामायण और पूरे विश्व में जिस ग्रंथ को अनेक अनेक भाषाओं में अनुवाद हुआ वो हमारा ग्रंथ है गीता। एक ऐसा ग्रंथ जिस पर हाथ रखकर हमारा हिंदू समाज कसम खाता है कोर्ट में भी सत्य की, सत्य कहने के लिए। मतलब इतना प्यारा कुछ जिसके लिए शपथ ग्रहण की जा सकती हो। जिस ग्रंथ में भगवान श्री कृष्ण ने हमारे जीवन के समस्त विषाद को, पीड़ाओं को, समस्त संत्रास को प्रसाद में, प्रसन्नता में बदलने का संदेश दिया, वह अद्भुत ग्रंथ है गीता। यह ग्रंथ हमें समस्त मरण Dharma मनुष्यों को अमृत का संदेश देता है कि अमरता कैसे पाई जाए, अमृत पथ पर कैसे चलें। यह ऐसा संदेशवाहक ग्रंथ है जिसके द्वारा हम लोग अपने जीवन के कर्म को कर्म योग में और जीवन को कर्म योगी वाला जीवन बनाते हैं।
समझ सकते हैं आप कि गीता जिंदगी की समस्याओं से भागने का नहीं, जीवन में जागने का संदेश देती है। यह ऐसा ग्रंथ है जिस ग्रंथ को लेकर चाहे योगी रहे हों, कर्म योगी रहे हों, धर्मात्मा लोग रहे हों, या फिर जिन लोगों ने भारत देश को आजाद कराने में अपना योगदान दिया, भारत के निर्माण में योगदान दिया, सबके जीवन दर्शन के पीछे गीता की बहुत बड़ी भूमिका रही। जिनका भी हम नाम लें, गीता से सभी प्रभावित रहे, चाहे वो हमारे क्रांतिकारी लोग थे या फिर जो बहुत ही शांति के साथ देश की आज़ादी के लिए काम करते रहे, वे सब नेता लोग रहे। सबके पीछे हम यही अनुभव करते हैं कि गीता का बहुत बड़ा योगदान रहा। और ये भी एक बात सोचने योग्य है कि भगवान श्री कृष्ण स्वयं ये कहते हैं कि जो इस ग्रंथ को पढ़ता है, सुनाता है और इसका मनन चिंतन करते हुए इसे आत्मसात करता है, तो श्री कृष्ण ये कहते हैं कि वो मेरा सबसे अधिक प्रिय है। तो भगवान का प्रिय पात्र होने के लिए भी हमें गीता की ओर जाना चाहिए। और ये भी समझ लीजिए कि दुनिया के हर देश की हर भाषा में अगर कोई ग्रंथ अनुदित हुआ हो तो गीता है। मतलब हम कह सकते हैं कि गीता का प्रकाश दुनिया के हर क्षेत्र में पहुंचा है, हर गांव मोहल्ले में पहुंचा है, दुनिया के हर कोने तक गीता का प्रकाश गया है। तो गीता हमारे लिए सम्मानित ग्रंथ ही नहीं, हमें जीवन देने वाला एक जीवन दर्शक ग्रंथ है, जिसे पांच हजार साल पहले, पांच हजार दो सौ पच्चीस वर्ष पहले भगवान श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र की भूमि में जिस संदेश को अर्जुन को माध्यम बना करके दिया। बहुत लोग ये समझते हैं कि ये युद्ध में प्रवृत्त होने के लिए दिया गया संदेश है। पहले तो हम ये जान लें कि जिंदगी है ही ऐसी कि जो लगातार संघर्ष है और जीवन का ये संघर्ष जारी रहेगा जब तक श्वास का सफर चलता रहेगा।
संघर्ष से तो हम भाग नहीं सकते। तो इसका सीधा मतलब है योद्धा बन करके तो जीना ही पड़ेगा। मतलब ज़िंदगी में बहादुरी चाहिए, वीरता चाहिए, कायरता से ज़िंदगी नहीं जी जा सकती। जितने आप हिम्मत वाले बनेंगे उतने ही आपकी ज़िंदगी निखरेगी। कायरता के लिए यहाँ पर जगह नहीं है। इसलिए सबसे पहले तो ये मान लीजिए कि आप भी जीवन में एक योद्धा हैं। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को, वो किसी भी क्षेत्र में है, अपने आप को वीर मानना चाहिए और बनना भी चाहिए। आप दानवीर बने, आप धर्मवीर बने, आप कर्मवीर बने, आप शूरवीर बने, वीर ज़रूर बनिए। वीर भोग्या वसुंधरा, वीर लोग ही वसुंधरा का आनंद ले सकते हैं। कायरता से ज़िंदगी में कभी भी कुछ ना हुआ है, न कभी होगा। वीर वो होता है जिसके अंदर हर पल संतुलन तो रहता है, लेकिन जोश भी पूरा रहता है। जो अपने जोश को संतुलन में ला सकता है वो सच में वीर है, और जिसका जोश जो है गलत दिशा में जाए तो उसे फिर वीर नहीं कहा जा सकता। इसलिए अगर आप योद्धा बनकर ज़िंदगी जीना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको संतुलन सीखना चाहिए। कृष्ण भगवान ने संतुलन को ही योग कहा, समत्वम योग उच्यते। समत्व की शिक्षा भगवान ने दी। सब में समत्व का भाव रहना चाहिए, लेकिन ज़िंदगी में संतुलन भी रहना चाहिए। बैलेंस बनाकर जब आप चलते हैं तो आप मर्यादापूर्ण होकर जीते हैं। तो ये बात ज़रूर ध्यान में रख लीजिए कि हम सभी जीवन संग्राम में एक योद्धा की भूमिका निभा रहे हैं। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो गीता में युद्ध वाली बात तो आप शुरू से पढ़ करके देखिए, जो चर्चा हुई है वो पहले अध्याय में तो हुई है, दूसरे अध्याय में थोड़ा सा वर्णन करते हुए भगवान ने सीधे ही तुम क्या हो, तुम्हारी आत्मा क्या है और जीवन का परिवर्तन क्या है, इस तरफ़ ले जाकर फिर उन्होंने विशुद्ध अध्यात्म को हमारे सामने परोसा है। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि गीता तो मरण सुधारने के लिए है। समझ लीजिए कि जीवन को सुधारने के लिए भी है, लोक के लिए भी गीता है और परलोक के लिए भी गीता है, समृद्धि के लिए भी गीता है, सफलता के लिए भी गीता है, और परलोक में भी सफल होना चाहते हैं तो फिर आपको गीता पढ़नी चाहिए।
श्री कृष्ण का स्वरूप ऐसा अद्भुत है जहाँ उदासी के लिए कहीं जगह नहीं है और आत्मवंचना के लिए, खुद को कोसने के लिए भी कहीं जगह नहीं। कृष्ण ने कभी भी ऐसा संदेश नहीं दिया कि उदास होकर खुद को कोसना शुरू कर दें। इसलिए उन्होंने जब ये कहा, न आत्मानम अवसादयेत, बड़ा अद्भुत संदेश है यह। अपने आप को पतन की तरफ मत ले जाइए, अपने विचारों में जीवंतता लाइए। निराशा के लिए कोई जगह नहीं है। अगर निराशा आती भी है, बहुत जल्दी अपने आप को व्यवस्थित कर लेना चाहिए, क्योंकि जीवन में निराश होते ही आपके चारों तरफ वही सब चीजें बिखर जाती हैं जिससे आपका दुख बढ़ने लग जाता है। इसलिए सबसे पहले तो आदमी को अपनी निराशा को जीतने की ताकत पैदा करनी चाहिए। और वो ताकत कैसे आती है? जब आप सकारात्मक होते हैं। ये सकारात्मक क्या है? सकारात्मक का मतलब होता है स्वीकार करने की इच्छा। मतलब जिस चीज को आप कहते हैं ये जीवन में मुझे चाहिए, वो सकारात्मकता है। आपको क्या चाहिए? अच्छी सेहत। तो क्या नहीं चाहिए? बीमारी नहीं चाहिए, गरीबी नहीं चाहिए। जिसमें नहीं नहीं है वो नेगेटिविटी है, जिसमें हाँ हाँ है वो सकारात्मकता है, उसको पॉजिटिविटी कहेंगे। जिस चीज को आप चाहते हैं बस उसी को दिमाग में घुमाइए, उसी पर ऊर्जा लगाइए, तो आप सकारात्मक हो जाएँगे और जिंदगी आपकी आशा से भर जाएगी। जिस तरफ जाना ही नहीं उसके बारे में सोचना क्यों? जो आपको चाहिए ही नहीं उसको याद क्यों करें? चिंता नहीं चाहिए तो आपको यह नहीं कहना मुझे चिंता नहीं चाहिए, आपको कहना है मैं हर पल निश्चिंत, बेफिक्र, मतलब निर्भय, आशा वाला, उत्साह वाला, प्रसन्नता से भरपूर और पूरे जोश के साथ अपने कार्यों को करता हूं। इसलिए हर दिन एक संकल्प दोहराया जाता है। वो संकल्प होना चाहिए कि मैं भक्त हूं, भक्त वो जो विभक्त नहीं है, बटा हुआ नहीं। भक्त वह जो भगवान से जुड़ा हुआ। तो इसका अर्थ हुआ कि मैं प्रभु का प्रेमी हूँ, उत्साह से रहता हूँ, प्रसन्नता में जीता हूँ, कर्मठता से कार्य करता हूँ, मैं हर दिन समय के साथ चलता हूँ, मैं अपना समय और दूसरों का समय, दोनों समय क्या का सम्मान करता हूँ। ना अपना समय खराब करता हूँ, ना दूसरे का खराब करता हूँ। मैं शिष्ट हूँ, अशिष्ट नहीं। तो जो नहीं हूँ उसको नहीं याद करना। शिष्ट हूँ तो शिष्ट रूप को याद कीजिए। जब आप अपने शिष्ट रूप को याद करते हैं तो अशिष्ट नहीं होंगे। जब आप सकारात्मक हो जाते हैं तो यह ध्यान रख लीजिए आपकी शक्ति बढ़ती है, तब आप अपना उद्धार करते हैं। और जब आप नकारात्मक हो जाते हैं तब आप अपने आप को नीचे गिरा रहे होते हैं। और फिर हम स्वीकार करने लगते हैं, मैं ऐसा ही हूँ, मेरे से कुछ ज्यादा उम्मीद मत कर लेना, मैं ज्यादा आगे जा नहीं पाऊंगा, मेरे साथ कुछ अच्छा होगा नहीं, क्योंकि अब तक नहीं हुआ और मेरे साथ गलत होता है। जब आप ये मान लेते हैं तो ये ध्यान रख लीजिए कि फिर उम्मीद गई। जब तक आदमी सोचता है कि मैं जीतूंगा, लड़ने की ताकत पैदा रहती है। जैसे सोचता है अब मैं जीतने वाला नहीं हूं, समझ लीजिए कि अब मन टूट गया, हिम्मत छूट गई, शक्तियां चुक गई। अब आप अंदर से हार गए हो तो बाहर से हारने में ज्यादा देर लगेगी नहीं। और अगर बाहर से हार भी गए हो और मन आपका मजबूत है तो इसका मतलब है कि अभी एक आध बार कोई भी गिर सकता है, क्योंकि बिना गिरे तो दुनिया में चलना कोई सीखा ही नहीं। इसका मतलब है मैं उठूंगा और उठूंगा, आगे बढ़ूंगा, मैं जीतता रहा हूं और जीतता ही रहूंगा। ये विश्वास अपने मन में जैसे ही आप उत्पन्न करते हैं, आपकी शक्ति जाग जाती है। तो आप गीता को जब पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि कृष्ण भगवान ने आपके खोए हुए मन को जागृत करने का संदेश दिया, और कृष्ण भगवान का स्वरूप भी ऐसा ही है, और वो उसी तरह के जीवन दर्शन को महत्व देते हैं। जैसे मिश्री होती है ना, उसके सारे कोने से जिधर से भी आप चखेंगे उधर से ही वो मीठी, उधर से मधुर है। तो गीता भी चारों तरफ से कहीं से भी खोलें आप, वो मधुर है। और नियम तो ये होना चाहिए कि एक अध्याय आप रोज पाठ करें, तो बारहवें अध्याय को ले लीजिए आप, लेकिन रोज एक वाक भी लेना चाहिए। वाक लेने का नियम होता है कि आप गीता में उंगली डालकर जहाँ से भी पेज खुल जाए उसे ऐसा समझें, ये आज के लिए मेरे लिए भगवान ने संदेश दिया है। तो उसे आप हर दिन देख लिया करें। जब आप कोई भी एक पेज आपका खुल जाता है और वहाँ आप कोई एक शब्द पढ़ते हैं, उस पर चिंतन करते हैं, अनन्यश्चिंतयन्तो माम ये जना पर्युपासते, अनन्य भाव से जो भी जन मेरी उपासना करते हैं, इतने पर ही आपका ध्यान गया तो आप उस अनन्य भाव पर अपने मन को टिका लेना कि एक शब्द होता है अन्य, मतलब दूसरा, और एक शब्द है अनन्य, दूसरा कोई और नहीं। तो हमारा मन हर समय अन्य पर तो रहता है, अनन्य पर नहीं रहता। तो आप उस समय चिंतन करना, मैं आज से अनन्य का उपासक हो गया हूँ, जो एक ही एक है, सबका सहारा, सबका रक्षक, सबका दाता और सबका सखा, जो हमारी अच्छाई बुराई सबको जानने के बाद भी हमें प्यार करता है, उस दाता के प्रति आज से मैं अपने आप को जोड़ने का संकल्प लेता हूँ। तो एक शब्द ही पढ़ा आपने और एक शब्द में आपने मन को जोड़ लिया तो शिक्षा आ गई। हर पल मैं दूसरे में तो स्थिर रहता हूँ, न तो अपने आपे में रहता हूँ, न अपने प्रिय के प्रति रहता हूँ। तो मेरा प्रिय मेरा परमात्मा है। दूसरा, मैं स्वयं को जानने की चेष्टा नहीं करता, मैं दूसरों के गुण दोष ढूँढने में अपनी ताकत लगाता हूँ। तो आज से मैं स्वयं में स्थिर होऊँगा। तो ये बात ध्यान रख लीजिए कि गीता जब आप पढ़ते हैं तो ये एक ऐसा ग्रंथ है जो आपको जागृत करता है। और मजा ये, अगर किसी को जीवन में पूर्ण सफलता चाहिए तो गीता पढ़िए, क्योंकि कुछ लोगों ने ये याद कर रखा है कि ये तो मरने वाले को सुनाया जाता है ग्रंथ। अर्जुन क्या मरने लगा था जो भगवान ने उसको गीता सुनाई? भागते हुए, जीवन के कर्तव्यों से भागते हुए को गीता सुनाकर भगवान ने उसे उस जगह पहुँचा दिया कि सफलता भी मिल गई, यश भी मिल गया, राज्य भी मिल गया, समृद्धि भी मिल गई और दुनिया में भी सफल हो गया और परलोक में भी सफल हो गया।
तो इससे ये पता लगता है, सफलता चाहिए तो गीता की शरण में जाइए, यशस्वी होना है तो गीता की शरण में जाएं, और अगर आप चाहते हैं कि समृद्धि आपकी जिंदगी में आए तो आप गीता की शरण में जाएं, और अगर आप चाहते हैं राजभोग ऐश्वर्य आपके जीवन में आए तो गीता की शरण में जाएं, और अगर आप चाहते हैं ये राज ऐश्वर्य धन धान्य से समृद्ध में रहूं, लेकिन इस लोक में सफल होने के साथ मेरा परलोक भी सुधर जाए, तो गीता की शरण में जरूर जाना चाहिए।
अन्नपूर्णा योजना। इस योजना में आप अपने एवं अपने परिवारजनों के जन्मोत्सव, विवाह की वर्षगांठ तथा दिवंगत परिजनों की पावन स्मृति में आनंद धाम आश्रम में स्थित गुरुकुल के ऋषि कुमारों एवं वृद्धाश्रम के वृद्धजनों को सहभोज करा सकते हैं। इस अवसर पर प्रातः गुरुकुल के ऋषि कुमारों द्वारा वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ आपके एवं आपके परिवार की मंगल कामनाओं के निमित्त यज्ञ का आयोजन किया जाता है। यजमान की सुख, समृद्धि और दीर्घ आयु के लिए प्रार्थना भी की जाती है। दोपहर को सहभोज का आयोजन होता है। आप सपरिवार आनंद धाम पधारें, यज्ञ में भाग लें और अपने हाथों से भोजन कराकर पुण्य लाभ एवं आत्मसंतुष्टि के भाव से जीवन को आनंदमय करें। इस योजना से जुड़ने के लिए एवं अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें नौ पाँच आठ दो नौ पाँच चार दो शून्य शून्य, नौ पाँच छः शून्य सात नौ दो सात नौ दो। सहयोग राशि भेजने के लिए हमारा अकाउंट डिटेल है।
किसी के काम जो आए उसे इंसान कहते हैं।
किसी के काम जो आए उसे इंसान कहते हैं।